सब्जेक्ट है, SST, यून चैप्टर नमबर त्री, आउट आफ दा फैक्टरी, अ फैक्टरी इस अ प्लेस वेर थिंग्स आर मेड़्, फैक्टरी वो जगह है जहां चीजें बनाई जाती हैं, मशीने चीजें बनाने के लिए इस्तमाल होती हैं, इन दिस चैप्टर यू बिल मफीद अशिया में तब्दील किया जाता है, अ प्रोड़क्ट इस अ थिंग दैट इस सॉल्ट वायर्ज, प्रोड़क्ट वो चीज है जो हरीदार को बेची जाती है, अ राव मेटीरियल इस अ नेच्टरल डिस सॉर्सिज दैट इस यूज तो मेक्टिंग्स, हामाल कुदर मेक्टि वसाइल है जो एशिया बनाने के लिए इस्तमाल होता है, एक्जेम्पल आफ राव मेटीरियल आर हामाल की मिसाले दर जज़ैल है, वीट विच इस यूज तो मेक ब्रेड का गंदम जिस से रोटी बनती है, कॉटन विच इस यूज तो मेक लॉट्स, कॉटन जिस से कपड़े बनते हैं, आप भी नेस्ट विच इस सॉर्स अफ हनी, शैद की मखी का च्छता जो शैद का जरिया है, फ्रॉम कोको तो चॉकलेट्स, वीट गंदम, कॉटन कपास, फ्रॉम कोको तो चॉकलेट्स, कोको से चॉकलेट्स, बनाना, स्टेप बन, कोको बीन सम, फ्रॉ मरहला जो है, कोको की फलिगां जो है, वो कोको की द्रहत से हासिल होती है, कोको ट्री एंड कोको फ्रॉम्ट, अब स्टेप टू, इस कोको बीन्स आर टेकन तो चॉकलेट्स, फ्रॉकलेट्स, फ्रॉकलेट्स, दूसरा मरहला या दूसरा स्टेप इन फलियों को फ्रॉकलेट और इनको हाम या चौकलेट बनाने के लिए इसित्वाल किया जाता है। Step 3 Sugar is added in the raw chocolate to make it sweet. हाम चौकलेट में आशाज पेसाज पेदा करने के लिए इसमें चीनिय डाली जाती है। Step 4 चोर्था मरहला The chocolate is packaged The final product is sent to the grocery store. चोथा मरहला फिर चॉकलेट को पैक किया जाता है और फिर इसको स्टोर में बिखने के लिए बेज दिया जाता है प्रोसेसिंग कोको भी फनियों की प्रोसेसिंग रा चॉकलेट, हाम चॉकलेट, पैक्ट चॉकलेट, पैक्ट चॉकलेट इस लिडिंग को आपने अच्छे से याद करना है